फिर से एक बार आप सबका स्वागत है। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं ट्विच एप्लीकेशन में किस तरह से अकाउंट क्रिएट किया जाता है, किस तरह से आईडी बनाया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है ट्विच। हम यहाँ पर सर्च कर लेंगे। इस एप्लीकेशन का लोगो आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको इसे ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अलाउ में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, लॉगिन और यहाँ पर आपको मिलेगा साइन अप का। इस एप्लीकेशन को आप फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको साइन अप करना होगा और आपने साइन अप कर लिया है तो यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर हम साइन अप में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको साइन अप में अपना ईमेल एड्रेस डालना है। यहाँ पर आपको यूनिक यूज़र नेम डाल देना है। यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डालना है। यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ आपको इंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर साइन अप में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं please verify your Twitch account. तो यहाँ पर आपके ईमेल एड्रेस में एक ओटीपी आएगा, उसे आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट में क्लिक कर देना है। तो ट्विच एप्लीकेशन में अब हमारा अकाउंट वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर से आप अपना प्रोफाइल देख सकते हैं। इस तरह से आप ट्विच एप्लीकेशन में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.